आज मैं आपको बताना जा रहा हूँ नियूरो कमपेक करके जो सॉफ़वेर है हमारा इजी का उसके उपर सीडी कैसे क्रियेट करते हैं सबसे पहले तो जो भी पेशन्ट का हमें सीडी बनाना है यहाँ पर रैट क्लिक करो एक फोल्डर बना के रख दो नियू फोल्डर यहाँ पर उसको जो भी पेशन्ट का नाम नेम है उसको नेम लिख दो ओके सबसे पहला काम डेक्ट्ट्टोप के उपर एक फोल्डर बना के क्रियेट करके छोड़ दो ओके फिर यह सॉफ़वेर को उपन करो नियूरो कमपेक्ट नबे क्लिक ओपर यहां से नेक्स्ट फिर अभी जो पेशन्ट भी चाहिए उसका नाम हम सिलेक कर लो यहां से मैं यह पेशन्ट का फलक इसको सिलेक करता हूँ सबसे पहले यह सिलेक करके आपको उसका रिपोर्ट जो भी है वो आटेज कर देना है जैसे कि मैंने यह लिया ह और इसको एडिट करके आपको कर देना है और यहां पर जो कुछ भी आपको अटेज करना हो रीपोर्ट में वह लिखके वगर आपको कर देना है कि यहां कि नो प्पेशन का रिकोर्ट हो गया करा करा कि छोड़ लो यह इसको पर बन कर दो फिर हमें क्या करना है कि पर चुस्टन का जतना भी पेजिज हमने लिया है उसको यहां से bookmark पर click करो bookmark pages यहाँ पर देखो total number of pages recorded 164 page है तो यहाँ पर one number लिख दो one one से लेके 164 page यह पूरा record है 164 page का उसको आपने यहाँ पर डाला 1 to 164 यहाँ पर सब है all इसको कर दो apply यह पूरा record apply हो गया अभी यहाँ पर user option में जाना है यहाँ सामे करना है export cd यह फिर बोले का backup file और यहाँ पर है ok जैसे ही export होती है यहाँ पर लिख क्या रहा है कि c program में file के अंदर neuro compact करके folder है उसके अंदर backup के अंदर आपका easy record हुआ है successfully exported in c program c file program वाले folder के अंदर files neuro compact वाले folder के अंदर backup यहाँ पर पूरा store हुआ है आपका recording ok कर दो अभी उसका exit कर दो अभी हम जाएगा computer में my computer open यहाँ पर हम जाते हैं c drive मैंने बोला c drive में था program files के folder में यहाँ पर neuro compact के folder में और यहाँ पर यह backup यह backup के अंदर यह files उसके आ गई है वह patient के आ गई है यह पूरा सब फाइल ले लो copy select किया copy कर दो अभी इसको यहाँ सब बन कर दो अभी यह जो हमने desktop पर फूल्डर बना था उस पर डबे क्लिक ओपर यहाँ पर click करके paste कर दो ओके वो जो patient का हमने लिया था वो यहाँ पर आ गया अभी यह tv वाला जो है neuro cd इस पर click करके open करके देख लो कि वो same नाम का patient आया है के नहीं तब है click open yes same interface आ गया देखो मैंना आपको बोला था ना फालक नाम का patient था उसका यह पूरा recording 21 minute का आ गया है यहाँ पर पूरा अभी view test कर दो montage वगेरा change करके और यहाँ पर report भी चेक कर लेना यह same report आ गया देखो और यह से create होती है हमारी cd e g close करता है फिर इसको आपको simply यह folder को आपको select करके cd बनानी हो तो यहाँ पर my computer में जाके यहाँ पर पेस कर देना यह folder एक बार आपके पास आ जाएगा और फिर आप उसको cd बना सकते हो cd डार में डालके ठीक है thanks